क्रोध की प्रतिक्रिया में किया गया क्रोध उससे भी बड़ा क्रोध है। बुराई की प्रतिक्रिया में की गई बुराई उससे भी बड़ी बुराई है। गलत की प्रतिक्रिया में किया गया गलत काम सही नहीं हो सकता। जीवन में दो नकारात्मकताएँ मिलकर एक सकारात्मकता नहीं बन जाती। आँख के बदले आँख और दांत के बदले दांत, यह सब हमें कहाँ ले जाएगा? हम शत्रु के अवगुणों को बड़े ध्यान से देखते हैं, इतने ध्यान से कि आखिरकार वे हमारे ही अवगुण बन जाते हैं। शत्रु से निपटते निपटते हम उस शत्रु के जैसे ही हो जाते हैं। वह ईमानदारी का अवतार था, लेकिन तभी उसने खुद को एक ऐसी स्थिति में पाया जहाँ उसकी ईमानदारी दूसरों को चोट पहुँचा रही थी। खुद को दूसरों की परेशानी का कारण ना बनने देने के लिए उसने झूठ बोलने का सहारा लेना शुरू कर दिया। ईमानदारी के साथ निभा ना कर पाना दूसरों की दुर्बलता थी, लेकिन उसने दूसरों की दुर्बलता का सामना करने के लिए खुद एक दुर्बलता पाल ली है। क्या दुर्बलता के बदले दुर्बलता कोई बेहतर संसार बना सकती है? वह हमेशा ही सीधे साधे व्यक्तित्व वाली रही है। कुछ समय से उसे यह संदेह हो रहा है कि उसका पति कोई ऐसा काम कर रहा है जो उससे छिपा रहा है, इसलिए उसने अपने पति पर नजर रखनी शुरू कर दी और उसे घेरने के लिए चालाकी भरे हथकंडे अपनाने शुरू कर दिए। यह वो तौर तरीके थे जो उसकी सोच का हिस्सा कभी नहीं रहे। हो सकता है कि उसका पति कोई गलती कर रहा हो, लेकिन पत्नी को लग रहा है कि वह अपने पति की गलत हरकतों से निपट रही है, जबकि वह यह नहीं जानती कि वह खुद ऐसा कर रही है जो कभी उसके अपने चरित्र का हिस्सा नहीं थे। जब कभी आप किसी की गलती की ओर संकेत करते हैं तो तत्काल तो उसका लपकता हुआ जवाब आता है कि मैं वही कर रहा हूँ जो बाकी दुनिया करती है। कभी भी संसार की दुर्बलताओं का बहाना लेकर अपनी दुर्बलताओं का औचित्य सिद्ध ना करें। दुर्योधन से निपटने के लिए दुर्योधन बनने की जरूरत नहीं है। सच तो यह है कि अर्जुन बनकर ही दुर्योधन से निपटा जा सकता है। एक दल के सदस्य ने पूछा, जो लोग आपके साथ अभद्रता करते हैं आप उनकी भी प्रशंसा क्यों करते हैं? तो दल के प्रमुख का उत्तर था, इसका कारण बड़ा सीधा सा है। प्रशंसा करना मेरा चरित्र है और अभद्रता करना उसका चरित्र है। मैं दूसरों के चरित्र को अपने चरित्र पर लादना नहीं चाहता। हम उन लोगों के साथ भी सभ्य बने रहें जो हमारे साथ सभ्य नहीं होते। किसी के ओछेपन के कारण अपने चरित्र को भी उसी ओछे स्तर तक लाने का कोई औचित्य नहीं है।
बात यह नहीं है कि दूसरे हमारी अच्छाई के पात्र हैं या नहीं। बात यह है कि हम अपने हृदय के अंदर किसी भी प्रकार की बुराई को नहीं बिठाएँगे। किसी भी कीमत पर अपने चरित्र पर डटे रहें, हर कीमत पर। धन्यवाद।